Hello friends, how are you? I am Pankaj. आज से हम मैथ की एक नई क्लास सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसमें कि S S C, railway, UPTET और सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही आज का जो है वो है TIME AND WORK। इससे पहले कि मैं क्लास शुरू करूं, सभी से अनुरोध कि आप सभी इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे और लोगों को इसके बारे में फुल कॉन्सेप्ट को आज कवर करेंगे और TIME AND WORK के बारे में। बेसिक है हमारा efficiency into time is equals to work. Okay, चलिए तो शुरू करते शुरू करते हैं। ए और बी किसी काम को दस से और पंद्रह कर सकते हैं। ए और बी ने साथ मिलकर काम शुरू किया और कुछ दिन बाद ए ने काम छोड़ दिया। काम को पूरा होने में कितना समय लगेगा ये हमें लिखना है। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं ए और बी ने का काम दस और पंद्रह दिन काम इमेजिन कर लेते हैं हमें कितना काम करना है। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि हम ए ने काम कर रहा है दस दिन, दस दिन में कर रहा है कर रहा है कितने दिन, पंद्रह दिन। तो हम होल वर्क निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एल सी एम लेंगे। दस और पंद्रह का एल सी एम कितना होगा, एल सी एम होगा। इसका मतलब टोटल जो काम हमारा है तीस ही होगा। ठीक है, समझिए ए ने एक दिन में कितना काम किया होगा, दस या तीस, तीन यूनिट काम किया होगा। बी ने कितना काम किया होगा, दो यूनिट। ठीक है, अगर हम बात करें तो ए और बी ने मिलके कितना काम किया होगा एक दिन में, एक दिन में किया होगा पाँच यूनिट। ठीक है, तीन और दो। ए और बी ने साथ शुरू तो किया था बट तीन ही दिन काम किया है, तो मल्टीप्लाइड बाय तीन कर देंगे, तीन उन्होंने साथ काम किया है तो उन्होंने टोटल कितना, पंद्रह काम तो कर दिया। अब समझेंगे कि पंद्रह बचा काम कितना, बचा काम काम से पंद्रह माइनस हो गए, बचा पंद्रह काम बचा। ठीक, ए ने काम छोड़ा है, अब सात काम बी को करना है। बी काम करेगा, एक दिन में करता है दो काम, कितना करता है एक दिन में दो काम करता है, और उसे पंद्रह काम करना है। पंद्रह काम करने के लिए पंद्रह बटा बराबर कितना हो गया, सेवन पॉइंट फाइव। ओके, तो काम पूरा होने में कितना समय लगा, तो तीन दिन तो पहले लगा था, तो उसके बाद साढ़े सात बाद में लगा है। टोटल काम कितना हो गया, दस दस।
ठीक है, I hope समझ में आ गया होगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, ए और बी किसी काम को दस और पंद्रह दिन में करते, परंतु कुछ दिन बाद ए ने काम छोड़ दिया, काम को पूरा होने में नौ दिन लगे। ए ने कितने दिन बाद काम छोड़ दिया? ठीक है, यहाँ पे हमें नहीं पता कि ए ने काम कब छोड़ा है, काम पूरा होने में टोटल नौ दिन लगे। अच्छा, तो कैसे करेंगे? सबसे पहले तो हम वही पुराना प्रोसेस करेंगे, तो काम निकालेंगे। टोटल वर्क, टोटल वर्क का ए ने किया था दस दिन, ए पंद्रह दिन करता है, हमारा टोटल वर्क एल सी एम लेंगे तीस। ए काम करेगा हमारा तीन यूनिट और बी काम करेगा फोर। ठीक है, ए ने काम ए ने काम छोड़ा था, कब छोड़ा था ये हमें पता। काम को पूरा होने में नौ दिन, काम को पूरा होने में कितना दिन लगा? नौ दिन। नौ दिन में जो बी ने है वो तो पूरा दिन काम किया, ए ने काम छोड़ा, बी ने छोड़ा नहीं, बी ने पूरे नौ दिन तो काम किया, तो बी ने पूरे नौ दिन काम किया है, तो उसका मतलब हम बारह काम किसने किया होगा? ये तो बी ने किया। बचा काम कितना बचा? माइनस बारह और हो गए बारह। ये बारह काम कौन करेगा? तो बारह काम करेगा कौन? ए करेगा। ए काम छोड़ चुका था, किया ही ए ने काम छोड़ा था, तो ए ने कितने दिन काम किया? बारह काम ही किया, एक काम बारह काम कितने दिन कटेगा? ठीक है, चौके बारह। अब कह सकते हैं ए ने कितना काम किया होगा? सिर्फ फोर डे, चार दिन बाद वो काम छोड़ के चला गया। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है ए और बी किसी दीवार को पंद्रह बीस घंटे में बना सकते हैं, साथ मिलकर काम करें तो सी कमजोर, इसका मतलब साथ में काम करते हैं तो उनकी एफिशिएंसी कम हो जाती है, और दीवार बनाने में तो बारह घंटा लगता है जब उनकी एफिशिएंसी क्या हो जा रही है, कम हो जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम टोटल वर्क निकालेंगे। ए केस में सिक्सटी, वर्क कितना हो गया? सिक्सटी। ए एक दिन में कितना करेगा? साठ फोर हंड्रेड, कितना करेगा? थ्री। ए और बी सात यूनिट। ठीक है, दीवार जब वो बना रहे हैं तो बारह घंटे में कर दे रहे हैं। पूरा जो साठ वर्क अगर एक साथ काम कर रहे हैं, ए और बी अगर साठ वर्क बारह घंटे में कर दे रहे हैं, एक दिन एक में कंप्लीट करेंगे बारह पचे साठ, ए प्लस एक घंटे में फाइव यूनिट ऑफ वर्क कर ले। ठीक है, जब वो मिलके काम करें ये कम हो जा रही, पहले सात थी एफिशिएंसी, अब पाँच हो गई। ये एफिशिएंसी डिक्रीज क्यों हुई? क्योंकि दो सौ अस्सी में से प्रति घंटे कम हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे दो यूनिट जो लेस है, ठीक है, दो यूनिट किसकी वजह से? दो सौ अस्सी के बढ़ने की कम वजह से। दो सौ अस्सी के प्रति घंटे यानी कि दो बात हो रही है तो जाएगा अस्सी, यानी कि एक यूनिट बराबर जाएगा एक सौ चालीस। एक यूनिट में कितना? एक सौ चालीस ईंटें होती। टोटल वर्क कितना? साठ यूनिट है हमारे पास टोटल वर्क। टोटल ईंटें की संख्या जाएगी सिक्सटी, सिक्सटी फोर डबल हमें जरूरत पड़ेगी दीवार को बनाने। ठीक है, ओके। क्वेश्चन है हमारा, दो समान ऊंचाई की मोमबत्ती है, चार घंटे में जलती है और एक छह घंटे साथ जलना शुरू करें, कितने देर बाद उनके अनुपात दो अनुपात। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन। सबसे पहले समझते हैं फोर यूनिट ये जलेगा चार घंटे के, छह घंटे जलेगा, तो टोटल यूनिट निकाल लेते हैं। तो टोटल कैल्शियम हो गया, एक घंटे में ये थ्री यूनिट मोमबत्ती के जला रहा होगा और ये दो यूनिट। ठीक है, अच्छा अभी इनकी बात करते हैं कि दो अनुपात तीन चाहिए कुछ पर्टिकुलर टाइम के बाद। समय सपोज हम मान लेते हैं टी समय के बाद ऐसा, तो क्या टी समय के बाद वो यूनिट का रेशियो क्या ना हो जाता था, तीन हो जाता। बारह यूनिट में से टी समय के बाद उन्हें दो यूनिट बचना चाहिए, यानी कि इनको टी समय में जितना वो जितना यूनिट चला होगा उसमें माइनस बारह करेंगे तो मिलना चाहिए। एज it is bar twelve minus two जल रहा होगा तो टू टी, तो एक, एक आवर में टू यूनिट जल रहा होगा तो टी समय में टू, और ये इक्वल होना चाहिए। ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं, जाएगा थर्टी सिक्स Nine t equals to four minus four. ठीक है, कैलकुलेट करेंगे तो इसको इधर लेके आ जाएंगे तो हमें मिलेगा ये five t equals to twelve. T is equals to में क्या मिलेगा, टी is equals to मिलेगा टू टू फाइव, ठीक है, दो से दो बटा पाँच। इतने घंटे के बाद, इतने आवर के बाद क्या होगा, ये हमें हमारी जो मोमबत्ती है वो थ्री बचेगी। समझ में आया? हमारा क्वेश्चन है कि ए और बी किसी काम को दस दिन में, बारह दिन में, पंद्रह दिन में करते हैं। ए बी सी एक साथ मिलकर शुरू कर बाद ए छोड़ के चला जाता है, उसके दो दिन के बाद सी काम छोड़ के चला जाता है। अब काम कितने दिन में, तो ये हमारा क्वेश्चन। सबसे पहले हम टोटल यूनिट ऑफ वर्क निकालेंगे। ये हमारा काम दस काम सी के सबसे पहले हम ऑफ वर्क निकालेंगे, हमारा हो जाएगा एल सी एम ले लेंगे sixty sixty unit of work. ठीक है, अब दस दस दिन में करता है, एक यूनिट काम ये करेगा छः दिन में, फिर छः यूनिट काम करेगा एक दिन में, और ये कितना बारह पच्चीस साठ, फाइव यूनिट वर्क करेगा ये साठ फोर यूनिट ऑफ वर्क। ठीक, कहना कि दो दिन बाद एक काम को छोड़ता है, यानी कि दो दिन तक ए बी सी और ए बी सी काम कितना होगा, चार पाँच नौ छः पंद्रह, फिफ्टीन यूनिट ऑफ वर्क लगातार क्या होगा, थर्टी यूनिट ऑफ वर्क इन्होंने करा होगा दो। ठीक है, फिर ए काम छोड़ के चला गया, उसके बाद दो दिन बाद सी यानी सी काम को छोड़, यानी कि बी और सी, तो और सी काम कर रहे होंगे, बी और सी ने कितने दिन काम किया होगा, इसका मतलब दो दिन का इनका वर्क पाँच और चार बराबर अठारह यूनिट इन्होंने काम कर दिया हो। शेष काम सी भी छोड़कर चला गया, शेष काम कौन करेगा, सी करेगा। शेष वर्क कितना बचा हुआ है, थर्टी प्लस अट्ठारह ठीक eight, forty eight unit of work has been, बचा वर्क कितना है, सिक्सटी माइनस फोर्टी एट बराबर ट्वेल्व यूनिट ऑफ वर्क अभी बचा हुआ है। अब ट्वेल्व यूनिट करेगा कौन? बी करेगा। ट्वेल्व यूनिट कौन करेगा? बी करेगा। तो ट्वेल्व यूनिट करने के लिए बी कितना समय लेगा? सात से भाग दे सकते, एक दिन का काम से कितना है, तो हो जाएगा टू बाई कितना दिन लगा होगा? सबसे पहले तो दो दिन लगा जब उन्होंने काम किया, फिर बी और सी ने दो दिन अकेले काम किया, और फिर बाई फाइव डेज के काम किया था अकेले बी ने। दो दो चार दो छः, छः सही दो बटा फाइव, ये हमारा पूरा काम होने में कितना समय लगेगा? छः से दो बटा पाँच दिन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, तीन आदमी किसी काम को दस बारह पंद्रह दिन में करते हैं, ए बी सी साथ मिलकर काम शुरू करते हैं, तो काम खत्म होने के दो दिन पहले और ए बी ने काम छोड़ दिया, काम कितने दिन में पूरा होगा? ये काम खत्म होने के दो दिन पहले ए और बी ने काम छोड़ दिया। ठीक है, चलिए इसका पहले हम टोटल यूनिट ऑफ वर्क निकालते हैं। ए जो है बारह दिन और सी जो पंद्रह दिन में करता है, तो टोटल एल सी एम निकालते हैं, टोटल वर्क सिक्सटी। ठीक है, तो यूनिट ऑफ वर्क कितना हुआ? सिक्सटी। अब ये कितना काम करेगा? सिक्स यूनिट दिन में करेगा, फाइव यूनिट करेगा और ये करेगा। ठीक है, दिन का वर्क हमें पता चल गया। कह रहा है काम खत्म होने के दो दिन पहले और ये सी ने दिन ज्यादा काम किया होगा, सी का दो दिन का काम देख लेते। सी का दो दिन का काम मतलब होगा फोर इंटू टू बराबर eight unit of work C ने अकेले किया है, बाकी सभी ने मिलकर किया है। तो सिक्स सी रिमेनिंग वर्क कितना है? Sixty minus eight is equal to fifty. Fifty two work जो है ये सभी ने मिलके काम किया है। एक दिन का वर्क कितना? चार पाँच छः पंद्रह, तीन यूनिट ऑफ वर्क एक दिन। ठीक है, तो टोटल वर्क कितना करेंगे भाई, कितना हो जाएगा? चालीस सही सेवन बाई। ठीक है, दो दिन पहले भी काम किया है। टोटल काम कितना टाइम लगा? तीन प्लस सही सात सही तीन, इसका मतलब पाँच सही सात पंद्रह दिन का क्या होगा काम। ठीक है, अब समझ में आया। हमारा क्वेश्चन है, तीन आदमी किसी काम को दस बारह और पंद्रह दिन में कर सकते हैं, ए बी सी मिलके परंतु तीन दिन बाद ए ने काम छोड़ दिया है। अब काम खत्म होने के चार दिन पहले सी ने काम छोड़ दिया। अब काम कितने दिन में होता है? तो सबसे पहले हम जो एफिशिएंसी निकाल लेते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम एल सी एम निकालेंगे। सब ए ने काम किया है दस दिन, बी ने काम किया है, सी ने काम किया है। टोटल एल सी एम निकाल लेते हैं। देखिए सिक्सटी हो गया इसका एल सी एम, यानी कि सिक्सटी यूनिट ऑफ वर्क किया हो। ए की एफिशिएंसी की है, ए की एफिशिएंसी से सिक्स छः यूनिट काम करेगा एक दिन में, बी बी की पाँच और इसकी चार। ठीक है, अब हम मान लेते हैं कि ए बी सी ने काम करना शुरू करते हैं और तीन दिन बाद ए ने काम छोड़ा, यानी कि ए बी सी तीनों ने तीन दिन काम किया होगा। Let's calculate for this. तो छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह हो गया पैंतालीस, पैंतालीस यूनिट वर्क हो गया। चार दिन पहले सी ने काम छोड़ दिया, एक काम छोड़ ही चुका है, सी ने काम छोड़ दिया तो बी ने अकेले चार दिन काम किया होगा, बी का अकेले चार दिन का काम पाँच पाँच गुणे चार, twenty unit work, total work करते हैं तो sixty five sixty five. But ये ये ज्यादा हो जा रहा है, ये यूनिट ऑफ वर्क क्या हो गया, ज्यादा हो गया इससे। अभी तो सी का काम हमने जोड़ा है फिर भी, तो ये कॉन्सेप्ट क्या हो गया, गलत हो गया। ऐसा क्यों हो रहा है कि तीन दिन जो बाद में काम इन्होंने ए ने छोड़ा है, इसके पहले चार दिन पहले सी ने, सी के छोड़ने का काम इस तीन दिन के पहले ही काम छोड़ दिया सी, ठीक है, यानी कि इसने शुरू से तीन दिन में और उधर से चार दिन ये तीन दिन से पहले, इस वजह से ऐसी दिक्कत है। तो इसको हम दूसरे तरीके से लगाएंगे। कैसे लगाएंगे, तो हम पहले क्या करते हैं कि तीन दिन ए ने काम छोड़ा ना, कि तीन दिन ए ने तो काम किया ही है, ए का तीन दिन का काम हम कैलकुलेट करते हैं, सिक्स ट्वेंटी बराबर हो गया टी। डेफिनेटली एटीन काम तो किसने किया है, ये ए ने किया ही किया है, एटीन यूनिट में। ठीक है, अब काम खत्म होने के चार दिन पहले सी ने छोड़ा है, काम कितने दिन में खत्म हुआ ये हमें पता नहीं, तो हम क्या करेंगे, सी का चार दिन का काम कैलकुलेट करते हैं। सी का चार दिन का काम हो गया चार चौके सोलह। अब हम मान लेते हैं कि सी जो है ने काम छोड़ा ही नहीं। अगर सी काम करता चार दिन का एफिशिएंसी ज्यादा होती है, कि सिक्सटीन यूनिट ऑफ वर्क में क्या करता, ज्यादा करता। तो हम इस काम करते हैं कि सिक्सटीन को हम इस टोटल वर्क में जोड़ देते हैं, सिक्सटी सिक्सटीन को हमने जोड़ दिया, टोटल हम मान लेते हैं seventy six work. Seventy six unit में से एटीन यूनिट वर्क हो चुका है, सेवेंटी सिक्स माइनस टू हो गया फिफ्टी एट। ठीक है, फिफ्टी एट यूनिट वर्क ये बी और सी ने दोनों ने किया, सी ने काम छोड़ा था बट उसका हमने वर्क जोड़ दिया है, तो मैं मान मतलब क्या हुआ, सी ने काम नहीं छोड़ा। तो बी और सी का एक दिन का काम कितना है, चार और पाँच नौ। फिफ्टी एट यूनिट वर्क करना है, इसे डिवाइड करेंगे कितना होगा, नौ छत्तीस चौवन, सिक्स फोर बाई नाइन, छः से चार बटे नौ। तो ये टोटल वर्क हो गया। टोटल वर्क डे क्या हो गया, दोनों बी और सी ने, बी तो शुरू से काम करता हुआ आया है इस वजह से और लास्ट लास्ट तक काम किया है, तो बी और सी ने मिलकर कितने दिन काम किया, सिक्स से फोर बाई नाइन डेज। काम कितने दिन में पूरा होगा, छः से चार बटे, यानी कि ए ने काम ए ने तो पता है तीन दिन में काम छोड़ा होगा, बी ने कब काम छोड़ा होगा, तो सी ने कब काम छोड़ा होगा, चार दिन पहले, यानी कि six by six I four by nine के चार दिन पहले, यानी कि हम कह सकते हैं दो सही चार बटा नौ के बाद। ठीक है, दो से चार बटे नौ दिन किसने काम किया होगा, ये काम किया होगा सिर्फ सी ने। इसके बाद इसने भी काम छोड़ दिया। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन को हम इस तरह से लगाएं। I hope समझ में आ गया होगा। और अगला क्वेश्चन है, ए बी एक साथ काम करेंगे, बी सी एक साथ और सी प्लस ए इसी काम को दस बारह और बीस दिन में करते हैं। तीनों अलग अलग काम को कितने दिन में करते हैं? तो इसमें तो दो लोग एक साथ काम, ए बी एक साथ काम करेगा दस दिन में, सी बारह दिन में, सी और ए बीस दिन में, और उनको अलग अलग निकालना है कि अलग अलग कैसे काम। सबसे पहले हम इसका ए की कॉमन एफिशिएंसी, ठीक है, उसके लिए हम क्या करेंगे, दस बारह और बीस, ये है इनका हम क्या करेंगे एल सी एम, तो टोटल यूनिट ऑफ वर्क हमें निकल जाएगा, ये हो गया सिक्सटी। ठीक है, ए प्लस बी की एफिशिएंसी हो गई सिक्स, बी प्लस सी की एफिशिएंसी कितनी हो गई फाइव, सी प्लस ए की एफिशिएंसी कितनी हो गई थ्री। ठीक है, अब हम तीनों को जोड़ते हैं, यानी कि ए प्लस बी का एक दिन का काम प्लस बी प्लस सी का एक दिन का काम प्लस सी प्लस ए का एक दिन का काम, क्या छः पाँच ग्यारह तीन चौदह। ठीक है, ए प्लस बी का एक दिन का काम कितना है सिक्स यूनिट, इसका फाइव यूनिट, और ये इसको देखेंगे तो ये हो जाएगा हमारा two A plus B plus C is equals to three. इससे हमें समझ में आया कि ए बी और सी अगर तीनों एक साथ काम करते हैं एक दिन में सेवन यूनिट ऑफ वर्क कर लेंगे। ठीक, तो इसी को हम बार बार करके देख लेते हैं। ए का मान हमें बी प्लस सी का मान रख लेते हैं, बी प्लस सी का एक दिन का काम कितना है फाइव। बी प्लस सी की जगह पर हम लिख देते हैं फाइव। तो ए का एक दिन का काम हम एक यूनिट का वर्क निकल जाएगा। ए कितना काम करेगा, two unit. B plus C का करेंगे वन डे का वर्क कितना है, फाइव। तो ए का एक दिन का काम कितना हो गया, सेवन माइनस फाइव बराबर बी का हम काम करके देख लेते हैं ऐसे ही। तो A plus plus C is equal to है सेवन, ए प्लस बी का वर्क हमारे पास है सिक्स, सिक्स अगर हम यहाँ पे रख देते हैं सी is equal to हो जाएगा, सी की एफिशिएंसी कितनी हो गई, एक। ए की एफिशिएंसी में पता चल गई, बी की एफिशिएंसी में पता चल गई, बी की भी एफिशिएंसी देख लेते हैं। A plus B plus C बराबर सेवन, सी की एफिशिएंसी कितनी हो, बी की एफिशिएंसी ए प्लस सी का वर्क कितना है, तीन। तो इनकी इसका इसका दोनों मिलकर काम करेंगे थ्री यूनिट। बी की एफिशिएंसी कितनी हो गई, ठीक है। हमें अलग अलग काम निकालना है तो सिक्सटी यूनिट ऑफ वर्क करना है तो ए का काम कितना हो जाएगा, ए कितने दिन में करेगा, सिक्सटी बाई बराबर थर्टी डे। बी की एफिशिएंसी निकालनी है तो सिक्सटी यूनिट ऑफ वर्क है, वन डे का वर्क इसका है फोर, ठीक है। ये कितने दिन में करेगा, पंद्रह चौके साठ, फिफ्टीन डे में करेगा। सी की बात करते हैं, सी की एफिशिएंसी एक ही है, एक से भाग देके देते हैं कितना होगा, सिक्सटी डे ऑफ वर्क करेंगे। अरे आपको समझ में आ गया इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करना, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है A plus B B plus C इसी काम को बारह और सोलह दिन में, ए ने पाँच दिन काम किया, बी ने सात दिन किया और सी ने बचा हुआ तेरह दिन किया। सी ने अकेले काम को कितने दिन में कर सकता है, क्वेश्चन। तो कैसे करेंगे इसको देखते हैं। तो सबसे पहले तो हमें कंप्लीट वर्क बारह दिन और सोलह दिन को दोनों को टोटल यूनिट ऑफ वर्क पहले निकालना है। ए और बी का बारह दिन में पूरा करता है, ये करता है हैं सोलह दिन, दोनों का एल सी एम ले लेते हैं, बारह और सोलह फोर्टी एट, एल सी एम हो गया कितना, ए प्लस बी बारह दिन में करते एफिशिएंसी कितनी हो गई, फोर यूनिट ऑफ वर्क एक दिन में करते, और बी और सी की एफिशिएंसी कितनी हो गई, three unit of work one day में कर, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन ये कह रहा है कि ए ने जो है वो पाँच दिन काम, ने सात दिन काम किया है, सी ने काम किया है तेरह दिन। ठीक है, तो कैसे करना होगा, सबसे पहले हम ए और बी का काम देख लेते हैं। पाँच दिन इसने किया, सात दिन इसने किया, तो जब एटलीस्ट पाँच पाँच दिन तो किया ही किया। ए प्लस बी ने काम किया है पाँच दिन। ठीक है, अब बचे बी के दो दिन के बाद, बी दो दिन मान लेते हैं सी के साथ काम किया होगा, बी और सी ने काम किया होगा कितने दिन, बी और सी ने कितने दिन, हाँ, दो दिन। सी ने दो दिन बी के साथ काम कर लिया तो सी के पास कितना काम, सी ग्यारह दिन बचा हुआ बचा हुआ काम सी ने कितने दिन में किया होगा, ग्यारह दिन। ठीक है, कैलकुलेट करते हैं। ए बी का एफिशिएंसी कितनी है, four, four into five, five या ट्वेंटी यूनिट वर्क किसने किया होगा, ए बी ने मिलकर किया होगा। B into C, B into C की एफिशिएंसी है थ्री, थ्री इंटू बराबर हो गया सिक्स, सिक्स यूनिट वर्क किसने किया होगा, ये किया होगा बी और सी ने मिलकर। टोटल टोटल दोनों को जोड़ते हैं तो कितना वर्क, ट्वेंटी सिक्स वर्क हो चुका है, twenty six unit of work हो चुका है। तो रिमेनिंग वर्क कितना है, रिमेनिंग वर्क है हमारा, रिमेनिंग वर्क है हमारा twenty six equals to twenty twenty two unit of work हमारा क्या है, वो बचा हुआ करेगा सी करेगा कितने दिन में, ग्यारह दिन। सी की एफिशिएंसी हम देखेंगे बाईस बटे यानी कि टू यूनिट ऑफ वर्क क्या करेगा, एक दिन में करेगा। ठीक है, सी अकेले काम को कितने दिन में पूरा करेगा ये हमें क्वेश्चन है, तो इसकी एफिशिएंसी में पता चल गई ये तो टोटल वर्क हमें निकालना है, सी का हमें निकालना है जाएगा total unit of work by efficiency. तो कितना हो गया, दो तीन चार दो चौथे, फोर डेज में क्या करेगा कि सी हमारा अकेले इस काम को कर सकता। ठीक है, I hope समझ में आ। ओके, उम्मीद है आप सभी को वर्क ऑन टाइम अच्छे से समझ में आ गया, इसके अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको समझ में आ कैसे करते हैं, हर एक क्वेश्चन नए पैटर्न से हमने सीखा। ठीक है, तो अगर आप और भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमारा Telegram लिंक फॉलो कर सकते हैं, आप फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आपको Study Notes चाहिए तो आप हमारा ब्लॉग साइट भी फॉलो कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको जो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक और शेयर करना ना भूलें, इससे दूसरों को भी इसका लाभ मिलेगा। ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you.